हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sanmay Prakash और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Sarkari Job News और यह है Rojgar Samachar July 2024 के सेकेंड वीक का। तमाम सरकारी नौकरियों का ब्यौरा है यहाँ पर और Top 10 जो वैकेंसीज हैं उसे आपको ज़रूर देखना चाहिए ये पूरा वीडियो। इसे मैंने केंद्र सरकार द्वारा जारी Employment News से तैयार किया है। राज्यों में भी जो तमाम वैकेंसीज हैं उन सब की इन्फॉर्मेशन इसमें दी गई है। तो शुरू करते हैं और वैकेंसी देखने को मिल रही है आईबीपीएस से। आईबीपीएस ने ढेर सारी वैकेंसी जारी की है, छः हज़ार एक सौ अट्ठाईस six thousand one hundred twenty eight. योग्यता चाहिए ग्रेजुएशन, ये क्लर्क की भर्ती है। एज लिमिट है इसमें बताई गई है अट्ठाईस साल maximum, twenty to twenty eight plus age limit में छूट मिलती है कुछ कैटेगरी को। लास्ट डेट फॉर्म भरने के लिए इक्कीस जुलाई, अप्लाई फी आप देख रहे हैं और सैलरी तो ठीक ठाक ही मिलती है, मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप चेक कर लेना, वहाँ लिंक मिल जाएगा आपको अप्लाई का और ऑफिशियल नोटिफिकेशन का। अगली वैकेंसी है इंडियन बैंक में, यहाँ पर 1500 पद हैं। हालांकि ये अप्रेंटिसशिप के लिए एक साल के लिए। योग्यता चाहिए ग्रेजुएशन, एज लिमिट है 20 से 28 साल। लास्ट डेट फॉर्म भरने के लिए इकतीस July, apply fee zero to five hundred rupees है। बताइए अप्रेंटिसशिप है और उसके लिए पाँच सौ रुपये फ़ी लेंगे, गजब हाल है। स्टाइपेंड मिलेगा बारह हज़ार रुपये से लेकर पंद्रह हज़ार रुपये पर मंथ। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप चेक कर सकते हैं। ओके, ये एक नई चीज़ देखने को मिली है। पहले एसबीआई ये करता था अप्रेंटिसशिप के नाम पर और अब इंडियन बैंक को भी देख रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगली वैकेंसी। उससे पहले बताऊं कि हमारा ऐप अपडेट हो गया है Sarkari Job News, अब कुछ इस तरह से दिखेगा। पेड कोर्सेज यहाँ पर दिखेंगे आपको तमाम, और जो आपने कोर्स ले रखा है वो माई कोर्सेज में इस ऑप्शन में आपको मिलेगा। ठीक है, तो इसमें तमाम कोर्सेज एमटीएस के भी लॉन्च हो चुके हैं और भी कोर्सेज चल रहे हैं सीजीएल के, एनटीपीसी के, आरपीएफ के। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐप का लिंक है, देख सकते हैं आप। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगली वैकेंसी लेते हैं और ये है राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन से 73 पद हैं डिप्टी जेलर के। योग्यता चाहिए ग्रेजुएशन, एज लिमिट है 18 से 26 साल। लास्ट डेट फॉर्म भरने के लिए 6 अगस्त, फी 400 से 600 रुपये है और सैलरी ठीक ठाक मिलती है लेवल 9 की, प्लस ग्रेड पे मिलेगा। तो मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं देश भर के युवा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऑफिशियल लिंक और अप्लाई का लिंक भी अवेलेबल है। अगली वैकेंसी है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स यानी बीएसएफ में, यहाँ पर 144 पद हैं। Inspector, librarian, constable, head constable, ASI and SI. ठीक है, तो अलग अलग क्षेत्रों में है। योग्यता चाहिए टेंथ प्लस आईटीआई या डिप्लोमा या ग्रेजुएशन, पोस्ट वाइज है ये वैकेंसी और जो एलिजिबिलिटी अलग अलग पदों के लिए अलग अलग। तो एज लिमिट है अठारह से तीस साल।
और अलग-अलग पद के लिए हालांकि अलग-अलग है। अप्लाई का जो लास्ट डेट है वो 25 जुलाई है। री ओपन हुआ है ये। फ़ी आप देख रहे हैं ठीक ठाक ही है और सैलरी अच्छी खासी मिलती है। तो मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अप्लाई का लिंक और नोटिफिकेशन दोनों दिया हुआ है। आगे बढ़ते हैं, उससे पहले बताऊं कि एमटीएस के लिए हम लोगों ने कोर्स लॉन्च कर दिया है, बैच लॉन्च हो चुका है। मात्र डेढ़ सौ रुपये में पूरी तैयारी करवाई जाएगी हर सब्जेक्ट की। तो ये ट्वेंटी नाइन्थ जुलाई से इसकी क्लासेस शुरू हो रहे हैं, एडमिशन शुरू हो चुका है। तो ये डेढ़ सौ रुपये है बस कुछ ही स्टूडेंट्स के लिए, उसका प्राइस बढ़ जाएगा और फिर एडमिशन भी बंद हो सकता है। ओके, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप चेक कर लेना, ऐप का लिंक है, ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले से। अगर पहले से ऐप है तो अपडेट जरूर कर लें और ये परचेज कर सकते हैं आप। पूरी तैयारी आपकी शानदार ढंग से करवाई जाएगी। हमारे विशेषज्ञ जो शिक्षक हैं वो सब करवाएंगे आपकी तैयारी। एमटीएस को पार लगाना हम लोगों का की जिम्मेदारी होगी आपके लिए। आगे बढ़ते हैं, अगली वैकेंसी है आईटीबीपी में। यहाँ पर 112 पद हैं, head constable education and stress counsellor के रूप में। योग्यता चाहिए ग्रेजुएशन विद साइकोलॉजी या एजुकेशन। एज लिमिट है 20 से 25 साल। लास्ट डेट फॉर्म भरने के लिए 5 अगस्त। Apply fees zero to hundred rupees है और सैलरी आप देख रहे हैं, तो मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर पाएंगे। अगली वैकेंसी यूको बैंक में, यहाँ भी अप्रेंटिस के लिए अब वैकेंसी निकली है। 544 पद हैं एक साल के लिए। दरअसल क्या है ना, क्लर्क जो का जो पद है ना, उस पर आजकल ये अप्रेंटिसशिप का ये देख रहा हूँ हम, मैं लगातार कई सारे बैंकों में। ओके, तो एक साल का है ये, उसके बाद फिर एक साल का एक्सटेंशन मिल सकता है, लेकिन एक ही साल का है टोटल। योग्यता चाहिए ग्रेजुएशन, एज लिमिट है 20 से 28 साल। लास्ट डेट फॉर्म भरने के लिए 16 जुलाई। फ़ी नहीं लगेगा और पंद्रह हज़ार रुपये ये सैलरी नहीं, इसको स्टाइपेंड कहेंगे। ठीक है, तो मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप चेक कर लेना। अगली वैकेंसी है इंडियन आर्मी से, यहाँ पर 79 पद हैं एनसीसी स्पेशल एंट्री स्कीम के तहत और इसके लिए योग्यता चाहिए graduation plus NCC seat certificate होना चाहिए। ट्रेनिंग मिलेगी इसकी 49 वीक्स की और उस दौरान भी आपको अच्छा खासा जो वेतन है वो भी मिलेगा। ठीक है, तो योग्यता चाहिए 19 से 25 साल। अच्छा, जब आप नौकरी प्राप्त कर लेते हैं इस कोर्स के बाद तो आपको लेफ्टिनेंट से पद मिलेगा, फिर आगे सेना में सीनियर अफसर बनने का मौका रहेगा। योग्यता चाहिए, योग्यता तो आपने देख लिया है। लास्ट डेट फॉर्म भरने के लिए 9 अगस्त, फी नहीं लगेगा और सैलरी ये बेहतरीन है। केवल अविवाहित महिला पुरुष अप्लाई कर पाएंगे। तो इस डिस्क्रिप्शन में अप्लाई का लिंक और डिटेल दोनों सब कुछ अवेलेबल है, नोटिफिकेशन भी।
चलिए अगली वैकेंसी लेते हैं। बड़ी वैकेंसी देखने को मिल रही है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन यानी एसएससी की ओर से। सीजीएल के नोटिफिकेशन आ चुके हैं सत्रह हज़ार सात सौ सत्ताईस। बहुत ही बम्पर वैकेंसी है। योग्यता चाहिए ग्रेजुएशन, एज लिमिट है अठारह से तेईस साल, प्लस एज लिमिट में छूट मिलती है कुछ कैटेगरी को। लास्ट डेट फॉर्म भरने के लिए चौबीस जुलाई, तो जल्दी से फॉर्म भर दीजिए। Apply fee zero to hundred rupees है और सैलरी तो बेहतरीन मिलती है। केंद्र सरकार में शानदार नौकरी करने का ये मौका है। मेल फीमेल दोनों फॉर्म भर सकते हैं। और इस एग्जामिनेशन को लेकर हम लोगों ने बैच भी शुरू कर दिया है प्रिपरेशन के लिए। शानदार ढंग से लाइव फ्रॉम स्टूडियो 500 प्लस आवर्स की क्लासेस होंगी। बेस्ट ऑनलाइन तैयारी कराई जाएगी मात्र तीन महीने में, क्योंकि मात्र तीन महीने बचे हैं आपके पास इस एग्जामिनेशन की तैयारी के लिए। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप चेक कर लेना, ऐप का लिंक है, ऐप डाउनलोड कीजिए और ज्वाइन कर लीजिए अगर आप ज़रा सा भी सीजीएल में इंटरेस्टेड हैं तो। और शानदार टीम है, तमाम सब्जेक्ट वो पढ़ाया जाएगा और यूट्यूब पर हम लोगों ने उसका डेमो भी दिया हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगली वैकेंसी है ये एसएससी की ओर से, ये एमटीएस के लिए भी वैकेंसीज आ चुकी हैं। आठ हज़ार तीन सौ छब्बीस पद हैं शानदार ढंग से। तो एमटीएस प्लस हवलदार ये दोनों का ये पद आया है। इसके लिए योग्यता होनी चाहिए tenth pass simple, age limit है अट्ठारह से सत्ताईस साल प्लस एज लिमिट में कुछ कैटेगरी को छूट मिलती है। लास्ट डेट है फॉर्म भरने के लिए इकतीस July, fees zero to hundred rupees है और सैलरी आप देख रहे हैं अच्छी खासी है, तो मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। और इसके बारे में और विस्तार से डिटेल जानना है तो ये वाला वीडियो आप ज़रूर देखिएगा, मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो का लिंक भी दे दिया है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगली वैकेंसी है झारखंड स्टाफ सिलेक्शन कमीशन से और यहाँ पर 510 पद हैं total. Jharkhand field worker competitive examination है ये। योग्यता चाहिए tenth pass simple, age limit है अठारह से पैंतीस साल पुरुषों के लिए और अठारह से अड़तीस साल महिलाओं के लिए, प्लस एज रिलैक्सेशन भी मिलता है कुछ कैटेगरी में। लास्ट डेट फॉर्म भरने के लिए इकतीस अगस्त। Apply fee fifty rupees to one hundred rupees है और सैलरी ये रही, ठीक है। तो मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पूरा डिटेल लिंक अवेलेबल है। अगली वैकेंसी है इंडियन नेवी से, चालीस पद हैं यहाँ पर, टेन प्लस टू यानी बीटेक कैडेट एंट्री स्कीम के तहत ये परमानेंट कमीशन है। योग्यता चाहिए ट्वेल्थ प्लस पीसीएम होना चाहिए, मतलब ट्वेल्थ में पीसीएम होना चाहिए। एज लिमिट की बात करेंगे तो आपका जन्म होना चाहिए दो जुलाई 2005 से लेकर एक जनवरी 2008 के बीच में। अप्लाई का लास्ट डेट है बीस जुलाई। केवल अविवाहित पुरुष ही अप्लाई कर पाएंगे। तो अगली जो वैकेंसी है वो जुलाई में आ रही है एनटीपीसी की, तो आप लोग तैयारी में जुट जाइए क्योंकि शानदार और बम्पर वैकेंसी देखने को मिलेगी। ओके, और हम लोगों ने एनटीपीसी को लेकर तैयारी के लिए भी शुरू कर दिया है, बैच शुरू कर दिया है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप चेक कर लेना। आगे बढ़ते हैं और अगली वैकेंसी है इंडियन एयरफोर्स से, ये अग्निवीर वायु के लिए। ओके, तो टोटल जो वैकेंसी है उसके बारे में अभी डिटेल नहीं आया है, लेकिन ये योग्यता चाहिए ट्वेल्थ पास या डिप्लोमा। एज लिमिट की बात करेंगे तो साढ़े सत्रह साल से इक्कीस साल तक होना चाहिए आपका, आपकी उम्र। अप्लाई का लास्ट डेट है अट्ठाईस जुलाई। फ़ी पाँच सौ पचास रुपये सभी कैंडिडेट्स के लिए। पहले देखते थे कि एयरफोर्स, आर्मी, नेवी में फ़ी नहीं हुआ करता था, लेकिन अब ये देखिए अग्निवीर के नाम पर अब पाँच सौ पचास रुपये भी लिए जा रहे हैं। कमाल की बात। अगली वैकेंसी है बिहार स्टेट हेल्थ सोसाइटी में, यहाँ पर साढ़े चार हज़ार पद है। कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर, योग्यता चाहिए बीएससी नर्सिंग या post BSc nursing with CCH course या जीएनएम। एज लिमिट है इक्कीस से बयालीस साल। अप्लाई का लास्ट डेट है इक्कीस जून और सैलरी। आगे बढ़ते हैं, उससे पहले बताऊं कि अगर आप करंट अफेयर्स की तैयारी करते हैं तमाम एग्जामिनेशन के लिए तो हमारे पास मेंबरशिप प्लान है, उसके ज़रिए आपको मिलता है करंट अफेयर्स का पीडीएफ अगले एक साल तक और पिछले दो सालों के भी। और पीडीएफ तीन तरीके के होते हैं, एक होता है वन लाइनर, दूसरा होता है एमसीक्यू और तीसरा होता है एमसीक्यू विद नोट्स डिटेल में। ओके, और ये आपको डेली, मंथली, वीकली, ईयरली ये सब कुछ मिलेगा। मॉक टेस्ट होता है करंट अफेयर्स का, साथ में टेस्ट सीरीज होते हैं UPSC, state PCS, SSC, railway and other examination तमाम के। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप चेक कर लेना, बहुत मामूली सा प्राइस है और एक साल तक करंट अफेयर्स की शानदार तैयारी आपकी कराई जाएगी। तो दोस्तों ये था Rojgar samachar. हम लोग हर सप्ताह रविवार की शाम को देर शाम को करीब आठ बजे के आसपास ये वीडियो लेकर आते हैं Rojgar samachar का, तो अगली बार भी देखना मत भूलना।